सर आपने कहा था कि गंटी बज़ेगी लेकि गंटी बजने से पहले आपने गंटा बज़ा दिया यहाँ पर यह ठिया लगाती इंशाला आज इसको एक दुपान मिलेगी माशाइललास जफर भाई भी आ गए देखें यहाँ पर जफर भी आप क्या कहेंगे आजिसार के ताले पर पहली बार हो रहा है जो कुछ भी हो रही है पहली मार्किट में आपको यकींदार आ रहा है? नहीं नहीं आ रहा यकीं? इसके बाप शर्वक पिया गुलाब जामुन ख़या पिस हलीम क्ाई़ ख़या वारा भी चेम्स खाला अतुफा आपको कैसा लग रहा है बहुत खुश हूं मैं मैं सोच भी नहीं सकती कि मैं इस मकाम पर आके खड़े हो जाओं कि मेरी बैन अपने लिए कोई प्रकान देखे उसका पूरा एक साल का किराया अपने अर्वांस में लेंगे उसको अंदर कोई चीज और लगवानी हो पर के आपके पास दो कि पीछेंगी के साथ क्या होता जैसब बताहे हैं और में उनको बुलाया और आ गए बहुत आता अब क्या होता था है आप आपके साथ कोन होता है वालदा कहा है वालदा नहीं है वालदा आपके बाबा के जरें आपके बुलवाएं ना आरहे हैं वह नड़की जिसके लिए लगार्टी सोरी यहां पर आ रहे थे माशालला आप देखें माशालला यहां पर जवन्दासिन कामर्ण के सोरी ने कहा कि मैं लाजमी आऊंगा और यह बजार है इस बजार में यह लड़की यहां पर यह ठीया लगाती इंशालला आज इसको एक दुपान मिलेगी और लाजमी इसी मार्गेट मिलेगी तुपक कैसा क्या पील हो रहा है आपकी क्या है अच्छे माखाम पे आजओं कि लोग तुमके डीक्रेट करें पर मैं तुमके बहुत अच्छे माखाम में और अच्छे माखां में हूं और छिके हैं मार्किट में आपको यकीन आ रहा है नहीं नहीं आ रहा है यकीन यह देखे बाई गवर्नर सिन कामरान टिसोरी देखें अभी आ गए है अतुबा के बाद माशाला सर असलाम अलेकों माशाला सफर भाई भी आ गए है देखें यहां पर चलते पिरते नाम है इस फोल का चलता पिरता है सब्सक्राइब आपने कहा था कि घंटी बजएगी लेकि घंटी बज़न से पहले आपने घंटा बज़ा दिया आप देखें सारे लोग इतनी मौबद दे रहें जी अब रोटी है तो पहले इदर आके आडू खाया बसाले वाला उसके बाद शर्वत पिया फिर गुलाब जामुन खाया फिर हलीम खाया और अब यह चेम्स का रहा है सर हजारों के मजमें में आपका अंदर आना लोगों को यकीन ने आ रहा कि अवामी गवंदर कामरां तिसोरी इस वक्त इतने बड़े मजमें के अंदर वुजूद चांद रात को पूरा हो गया सर ने वादा किया था चांद को में जाओंगा और यह वादा पूरा हो गया अधुछ बोलें सर से आपको कैसा लग रहा है बहुत कुछ हूं मैं पुर्स थे लुट्राइब को देख है जा हुए उनके लिए चलिए को मेरी बैन अपने लिए कोई प्तकान देखे उसका पूरा एक साल का कि गुरॉद फ्रॉर्डाइवा चलीए कुछ इसको अंदर कोई चीज और लगवानी है वो भी लगवादे नहीं किया किसी परेशानी की जड़ुत नहीं है अगर यहां पर इसको खड़े वे बिजा नहीं है यहां भी करना चाहती है यहां करें वरना दुकान ले ले जिसका पूरा एक साल का किराया हमारी तरफ से होगा मै मैंने बता दी है जफर भाई को दूसरी बात जो मुझे बताई गई कि इस बच्ची को कोई तंग कर रहा है तो यह सारे सुन ले और इस मार्केट किसा है वो चेर्मेंडर में बहुत बला उसको कोई शक्स वैसे तो किसी भी बेहन बेटी को अब इस शेहर में तंग करने वा चेर्ने वाली बात तो भूली जाओं मता उसका दो कि देना वाता जी ना करना लेकिन अगर उसके बावजूद किसी ने कोई हिम्मत की तो मैंने इस अपनी बेहन को कह दिया है यह गवर्नर हाउस के बाहर बेल तो लगी लगी है लेकिन वैसे भी यह गवर्नर हाउस जिसने ज्याति की उसका घंटा हम बजाएंगा अब करना है कि इसको कोई ना तंग करें और नहीं कोई ऐसी बात हो कि जो इस शेर में बात आएंगे ना परिशूद करना है इस बच्ची की वज़े से यह स्टॉल पूरा लगाएगा जो होगे आओंगे बस बटा जो हमने आपको प्टा बेह दिया मैंने अपना यहाथ आपके सर पर रख है आप मेरी च्छोटी बेटी की तरह हूं लिकर आपको दंग करें आप ने इदर बताना है यह और बताना ए इसको कोई तंग का जाना है अचा वेटी आपके वाले निए इस मार्किट में पैसी दुगाइब ने आपर जब जाने फूर सेंटर फूर्ट है वालो ने पैदल का दे करते हैं